हाई फ्रेंड्स रोजगार विदंग की चैनल के साथ आपका स्वागत है जैसा कि आपने दो वीडियो कलेंडर की वन और टू पार्ट आपने देख लिए होंगे तो उनका मैं यूज करते हुए इसमें कुछ बताऊंगा आपको क्योंकि कलेंडर में क्या है एक से दूसरा question रिलेट हो रहा है कहीं न कहीं तो आप थोड़ा सा practice कर लिजिये उन वीडियो को देख करके अलकि मैं कोशिश करता हूँ हर वीडियो में कि पिछले वीडियो से उसका relation कम से कम हो ताकि हर बच्चे को नई वीडियो समझ में आए उतना ही चाहे उसने पीछे वाली देखी हो या ना पर कुछ चेप्टर्स में वो जरूरी है कि आपको पीछे वाली वीडियो देखनी पड़ेंगी मैंने क्रमे बनाई है, वो इसलीए बनाई है कि आप पहला वीडियो यह देखेंगे तो आपको अगला वीडिया बहुत अच्छा समझ माएगा तो इसमने देखिये पार्ट थ्री में हमने क्या प्रिश्चन लिए हैं आपको मैंने पहले ही बता रख रख relationships मैं इसको पहले ही क्लियर कर देता हूँ हर वीडियो में फर्स्ट पर ही कि आपके लायक ये कुश्चन है अगर आपको लगता है कि इन कुश्चनों में हमें कुछ दिक्कत है या कुछ और अच्छा सीखना है तो आप इस वीडियो को देखिएगा वरना आपको लगता है कि ये तो हम बहुत अच्छे से कर लेते हैं आपको इस वीडियो को देखने का फिर कोई अर्थ नहीं है तो आप पुरे मन से इसको देखिएगा लास्ट तक देखिएगा मैं कोशिस करूँगा ये जल्दी सिमट जाए पर अभी मुझे अगला कोश्चन इसमें देखिए आगे का दिन है मतलब मार्च से जुलाई में जाना है उसी सन में सेम सन है सेम एर है और यहां पर क्या है यहां भी सेम एर है लेकिन इसमें बैक जाना है दूसरे वाले कोश्चन में तीसरे में आप देख रहे है year change हो गया है लेकिन date same है तो ये भी बहुत आसान पड़ता है date same हो year मतलब अलग-अलग हो चाहे कितने भी साल का हो फर कोई समस्चा नहीं है लेकिन जहाँ date भी अलग हो और year भी अलग हो वो थोड़ा सा मुस्किल पड़ता है और ये तब समझ मायगा जब उपर के आपको दोनों तीनों कुश्चन समझ माय जाएं ठीक है तो मैं आपको इन चीजों को कलियर कराने की कोशिस करता हूँ ऐसे आपकी बुक में बहुत सारे कुश्चन दे रखे हैं तो मेरे जो है इस वीडियो को देखकर के आप सायद कलेंडर के सभी कुश्चनों को हल कर देंगे तो यदि 20 मार्च 2002 का बुद्वार रहा हो तो 17 जुलाई 2002 का क्या दिन रहा होगा देकि सिंपल तरीका तो ये है जो मैं आपको बता सकता हूँ क्या सिंपल तरीका 20 मार्च 2002 का बुद्वार तो 17 जुलाई तो आप देखिएगा 20 मार्च है मान लिजी आज कोई डेट और 17 जुलाई तक जाना है सेम एयर है हाँ 2002 में तो आप देख सकते हैं कितने साल का फर्क है देखिए फेंड्स आपको पहले पता होना चाहिए सबसे पहले इन कुस्टिंस को करने के लिए ये क्लियर रहना चाहिए कि जनवरी कितने दिन की है फर्वरी कितने दिन की है मार्च कितने दिन की है अगर नहीं पता है आपके घर में कलेंडर लग रहा होगा तो उस पे रखके प्रेक्टिस करें वरना तो उंगलियों की गाठों से हम लोग याद रखते हैं जो गाठ पर पढ़ता है वो 31 डेज का मंत होता है और जो गाठ के अंदर आता है तो उसको हम बोलते हैं 30 डेज का ठीक है इसमें फरवरी थोड़ा एकसेप्शनल के इस है तो उसको सब जानते है 28 और 29 दिन की होती है कहा 29 की कहा 28 की इसके लिए मैं पढ़ा चुका हूँ आपको 20 मार्च 2002 से 17 जुलाई 2002 का दिन निकालना हो तो हम लोग क्या करेंगे तो आप देखिए मैं आपको मार्च से जुलाई तक लेके जाओंगा तो मार्च आपको मालूम है कि 11 दिन मार्च में बच रहे हैं ठीक है अप्रेल में आप देख represents 30age का अप्रेल होता है तो अप्रेल म मुझे कहा तक जाना है 17 जुलाई तक तो फिर मयY में जाऊँगा तो मय के रहे ठीक है जून में जाऊँगा तो जून लगातारी करते सके हैं जनिवर ही डिसंबर लगातारी करते सके ہے बाकी कहीं सब 115 135 जून cosmic कहा होती थी तो morce में कहा तक जाना है तो आप total count कर लीजिए देखिए March से चला हूँ March से तो 20 को नहीं लूँगा 20 के बाद March में कितने बच रहे हैं 11 ओ लिए April, May, June, July तो इन सब को आप count कर सके देख सकते हैं कितना बैठेगा और ये 119 इस 119 में क्योंकि हमें दिन निकालना है तो दिन निकालना है तो साथ का भाग दिया जाएगा साथ का भाग देने का सिर्फ से से मतलब होता है साथ एकम साथ चार उड़न्चास ये तो पूरा कट जाएगा 0 से जब भी 0 से आएगा तो जो दिन ये है सेम दिन पढ़ेगा तो इसका अंसर बुद्धुहारी हो जाएगा तो उब कहो जी सेस एक आता तो क्या करते एक सेस पे आप एक दिन प्लस हो जाओगे दो सेस बचेगा तो आप बुद्धुहार से दो दिन प्लस तो ये दिन दिया रहता है यहां पे इस से ही plus minus होना होता है सेस कैसे आया है आप ये वीडियो फिर से देख लए ना अगर ये समझ मैं नहीं आये बात ठीक है तो आप ऐसे ला सकते हो तो आप ऐसे ला सकते हो देखिये ये back में भी जाना पड़ सकता है आप 8 माई से 12 एक्टूबर चल दो या 12 एक्टूबर से 8 माई चल दो अंतर में कोई फरक नहीं पड़ेगा आप 9 में से 6 घटा लो 9 और 6 का अंतर कर लो difference दोनों का तीन ही है और 6 और 9 का difference भी तीन ही है तो वो तो कोई फरक नहीं पड़ता है ठीक है किधर से भी आप घटा लीजिए अंतर तो तीन ही आएगा तो उस हिसाब से मैं बोल रहा हूँ तो आप 8 मई की तरफ से किया करो हमेशा कभी आप 12 अक्टूबर से पीछे नहीं अट हो गया ऐसे कुश्यों में ठीक है तो 8 मई से तो मई में कितने बच रहे हैं आप खुद बताइए 31 का मई होता है तो 23 दिन बच रहे हैं अभी मई में तो में में अभी 23 दिन है जून में जाओंगा तो 30 डेज बैठेंगे पूरे जून में जुलाई में जाओंगा तो 31 बैठेंगे पूरे अगस्त में जाओंगा तो अगस्त के पूरे 31 है फिर से अगस्त तो आप सब को मालूम है कहा तक जाना है मुझे अक्टूबर तक सितंबर के फिर 30 है और अक्टूबर के क करते हैं जितना भी difference आता है days का उसमें साथ का divide days के difference में साथ का divide क्योंकि हमें दिन निकालना है तो 7, 2, 14 फिर यहां 2 बचेंगे 27 हो जाएगा और 7, 3, 21, 6, 20 6 remainder है भई 6 remainder है 6-20 है तो क्या करेंगे देखिए मैं आपको बताता हूँ 12 October 1996 का मंगलवार है आपको आगे बढ़ना है या पीचे अटना है 6 अगर यह पूछ रहा होता October के बजाए इस year में December का तो आप समझे ए October से तो आगे आएगा December तो इसलिए फिर पिलस 6 होता जदिये December की कहानी पूछता दो लेकिन October से तो बैक में जा चुका है आठ मई तो इसलिए आप माइनस 6 करोगे तो यह माइनस होंगे क्यों होंगे क्योंकि बैक साइड में जाना है हमें तो मंगलवार से माइनस 6 कर दीजे मंगलवार से 6 दिन पीछे हटोगे तो कैसे हटते हैं एक दिन हटेंगे मालीजे सोंबार दो दिन हटेंगे तो फिर रवी वार इस तरीके से हटते हटते जाओगे न तो आपका बुद्धुवार आ जाएगा वो मुझे कैसे पता चल गया मैं आपको बता दू अगर आपको छे घटना पड़े छे हटना पड़े तो आप एक बढ़ जाओगे बात एक ही होती है अगर आपको पांच हटना पड़े या दो बढ़ना पड़े बात एक ही आगे दिन वो ही आएगा आपको अगर 4 हटना पड़े तो 3 बढ़ना पड़े बात 1 ही है मतलब इनका योग 7 बैठना चाहिए 6 के साथ 1 चलेगा 5 पीछे हटना पड़ रहा है 2 आगे बढ़ जाओ 4 पीछे हटना पड़ रहा है 3 आगे बढ़ जाओ तो ठीक है ना तो इसके आप ऐसे कर सकते हो चलिए तो देखिए और क्या तरीका है और मैं अगले कुश्यन में बताता हूँ 5 फरवरी 2005 का मंगलवार हो तो 5 फरवरी 1997 का क्या दिन होगा ये बहुत आसान सवाल होता है 2005 1997 तो मैं आपको बता देता हूँ इसका तरीका देखिए सीधा आप ये देखिए अंतर कितने सालों का है ये अंतर कितने सालों का है पूरे आठ साल का जब भी आपको सेम डेट मिले ना डेट चेक कर ले ना सेम है तो आप कहेंगे पूरम पट ये पूरे आठ साल का फर्क है आठ साल से ना एक कम है ना जादा है तो आठ साल का फर्क है तो बस इसमें क्या करना है इयर जब भी फर्क सालों में हो और एक्जेक्ट सालों में हो तो इयर प्लस लीपियर आप कर देंगे तो year कितने है आठ देख लीजे आप और लीपियर कितने है लीपियर कितने पड़ जाएंगे आप 2005 से पीछ हट रहे हैं आप तो 2004 पर जाओगे 2004 की फरवरी पड़ेगी तो वो लीपियर पड़ेगा 2003 लीपियर नहीं है दो लीपियर नहीं है एक लीपियर नहीं है सन 2000 भी लीपियर इसके बीच में आएगा और हमें फिर 97 तक जाना है इससे बाद चानवे पड़ेगा उससे मतलब भी नहीं है तो सिर्फ दो लीपियर पड़े तो यह जोडने पड़ते हैं इसमें कितना हो गया से अच्छा है आप 7 का भाग दे लीजिए इसमें 3 सेश क्योंकि 10 पीछ रटना थोड़ा ज्यादा पड़ जाएगा तो 3 पीछ रट लो इसलिए तो भाग दिया जाता है कि ज्यादा ना हटना पड़े आपको तो आप इतना रट लीजिए कितना जितना सेस बचता है तो तीन पीछे हट जाएंगे आप मंगलवार से पीछे ही क्यों हटेंगे आगे क्यों नहीं बढ़ेंगे अगर ये दोजार आठ का होता दोजार दस का दिन होता दोजार पीज का होता तो हम आगे बढ़ते लेकिन अगर यह 2004 का है, तीन का है, पांच से पीछे का है, तो पीछ हटेंगे तो माइनस तीन कर दीजे मंगलवार से, एक दिन सोंवार, दो दिन रवी बार, तीन दिन सनीवार, आंसर तो सनीवार इस कोश्चन का अंसर कर जाएगा, अब आप बहुत जल्दी से कर दोगए, किसी भी कोश्चन को, सीधा येर का फर्क देखेंगे, आठ, सीधा लीपियर का फर्क देखेंगे, दो, कितने लीपियर, दस में साथ का भाग, तीन रिमेंडर, तो तीन आगे पीछ लगता ही दिना, नेक्स्ट कुश्चन पर आता हूँ, बीस नॉवंबर दोजार तीन सौमवार रहा हो, तो ठारे दिसमबर दोजार ग्यारा का दिन क्या रहा होगा, देखिए, इसको आप कैसे कर सकते हैं, इस कुश्चन को भी, मैं कोशिस करता हूँ, क्या, मैं दोनों का स तेम डेट बन जाएगी न, तो फिर तो ये सवाल बहुत असान है, 18 दिसमबर का दिन लाना है, मुझे, 18 दिसमबर का, ये मैं लेकर आ सकता हूँ, क्या, 2003 में 18 दिसमबर का, इससे ला सकता हूँ, क्या, कितना मुस्किल है, बहुत छोटा सवाल है तो, तो अभी तो बड़े बड़े सवाल की हैं, हमने पीछे, 2003 का दिन निकालना है, तो 20 नौंबर से 2003 का अंतर देखिए, कितने अंतर, कितने दिन का फर्क है, 10 और फिर 18, बहुत दिसमबर के 18 बस, नौंबर के 10 बचे हैं, दिसमबर के 18, टोटल कितना 28, 28 में साथ का भाग, पूरा सेज, कोई सेज, 0 सेज, मतलब ये भी सौमवार ही आएगा, तो ऐसे आप पहले निकाल लेंगे, इसी डेट का, मतलब इसी डेट का इसमें भी, इस येर में, इस येर में उसी डेट का जो पूछा है, तो उसी डेट का हमने उस येर में निकाल लिया, 18 दिसमबर 2003 का सौमवार आ गया, अब बढ़ना है पीछ अट नहीं है तो year फिलस लीपियर जब ऐसा बन जाए तो ऐसे करते हैं आठ साल का फर्क है क्या है है हाँ पूरा आठ साल का लीपियर देखें 2004 पड़ेगा हाँ पड़ेगा 2008 पड़ेगा हाँ पड़ेगा नो दस नहीं पड़ेगा तो सिर्फ दो लीपियर फिर दस का फर्क दस का तो साथ का भाग तीन रिमेंडर तीन से इसे तो क्या करेंगे तीन आगे बढ़ेंगे या पीछ रटेंगे आगे बढ़ेंगे 2003 से 2011 पर जाना है अब उससे कोई मतलब न नाम है वीरवार गुरुवार सब इसी के नाम है ठीक है त्रस्डे तो ब्रेस्पति वार इस कुश्चन का अंसर हो जाएगा लेकिन इसका एक हमारे पास दूसरा तरीका भी है दूसरा तरीका क्या है मैं आपको बता दू हर सवाल में लगा सकते हो बहुत लोग करते हैं ऐस कि जी हम 18 दिसंबर 2011 का उस 14,45,03,63 वाले तरीके से नहीं निकाल सकते क्या बिलकुल आप निकाल सकते हो लेकिन ये क्या आएगा ये बिलकुल एक्जेक्ट दिन आता है उससे एक्जेक्ट जो उस दिन होगा बिलकुल एक्चुल तो तुम्हारा जरूरी है कि ये भी फिर ए इधी लग रहा है उसने बोला है कि ये एक्जेक्ट हो ये तो इत्फाक है तुम्हारी किस्मत अच्छी होई तो ये बेलकुल एक्जेक्ट होगा 20омबर 2003 का नहीं किस्मत अच्छी तो ये यदी बोले गादा मैनने तो यदी इसलिए लगाया था कि यदी ये हो तो फिर क्या होगा यदी लगाने की जरूत नहीं थी उसको अगर उसको तुम पर वही फॉर्मूला लगवाना होता ना तो सिर्फ इसका पूछता 18 दिसंबर 2011 का दिन बताओ इतना जमेला नहीं देता फाल तुम कहो जी अब नहीं कर सकते कर सकते हो पहले आपको इसमें लगाना पड़ेगा उस फॉर्मूले को ठीक है तो पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि ये कितना आगे पीछे है उससे या बिल्कुल एक्जेक्ट है या नहीं है तो पहले मैं 20 नौंबर 2003 का दिन निकालूगा उस फॉर्मूले से कर रहे हो तो ठीक है तो बीस नौंबर का हम निकालते हैं 1146 6 पिलस 2000 का हम 6 और 3 लीपियर इसमें 0 आएगा बटे 7 24, 36, 33 33 में 7 का भाग 5, 6 और 5, 6 पे क्या पढ़ता है वहाँ ब्रस्पत ये ब्रस्पत पढ़ा और यहां क्या दे रखा है सौंबार देख लीजिए तो कितना फर्क है अगर यहां ब्रस्पत ही आ रहा होता तो आपका फिर ये एक्जेक्ट दे रखा ये समझ लेते आप लेकिन ये सही नहीं है ये हमारा आ रहा है एक्चुल डेट तो दिन तो उस दिन ब्रस्पत था लेकिन इसने सौंबार माना है तो आप ये कर लीजिए ब्रस्पत वार से सौंबार कितना कम है कितना कम है एक हटेंगे तो अस्तीन कर देना देखिए आपका आंसर ला रहा हूं में ब्रस्पतिवार आएगा कि नहीं आएगा तो अठारे दिसंबर में लगाईए वही चीज अठारे दिसंबर का छह एक सट चालेस से दो हजार का छह ग्यारे का ये और लीपियर कितने आ जाएंगे चार का भाग दोग एक रिमेंडर पर क्या आता है एक रिमेंडर पर हमेशा आता है संडे तो यह आया रविवार हमारा आया रविवार तो रविवार से क्या करूं रविवार से क्या करूं तीन दिन क्या करते हैं जैसे इसमें तीन दिन हटे ना इसी लिए निकाला है हमने कि जो भी हाँ दो दिन फुक्र वार तिन भी लाना था तो बैसपर्ति वार आग्या ये ऐसे ला सकता उस तरीके से लाएं तो खेंगे कि आपको क्लियर हो गया होगा अगर एसे आप करना चाहते हो तो फिर वह इस तरीके से कर पहूग तेख मीयद है आपको वीडियो समझाया होगा अच्छा लगा होगा अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक कर दीजिएगा और चैनल को हमारे को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि आपको बहुत सारी वीडियो सब अच्छे लगने वाली हैं अगर यह अच्छा लगा होगा तो ठीक है वरना तो कोई बत है ही नहीं जो आपका अमन करें वही आप करोगे मेरे कहने से तो आप जला कुछ करने वाले हो नहीं ठीक है ओके बाई मिलते हैं अगले वीडियो में